स्वागत है। पिछले व्याख्यान में हमने पढ़ा कि प्रत्यक्ष प्रमाण का लक्षण क्या होता है। तो वहाँ बताया प्रत्यक्ष ज्ञान के करण को प्रत्यक्ष प्रमाण कहते हैं और वो क्या है? इंद्रिय और अर्थ के सन्निकर्ष से उत्पन्न होने वाला ज्ञान प्रत्यक्ष कहलाता है। तो यहाँ पर जो इंद्रिय और अर्थ का सन्निकर्ष अर्थात संबंध है, इंद्रियाँ अर्थात जो हमारी ज्ञानेंद्रियाँ और अर्थ अर्थात विषय तो उनके उत्पन्न होने वाले ज्ञान को, उनके संबंध से उत्पन्न होने वाले ज्ञान को हमने प्रत्यक्ष माना, पढ़ा। यहाँ पर अब हम पढ़ेंगे कि जो सन्निकर्ष कहा गया है, ये कितने प्रकार का होता है। तो यहाँ पर जो अन्नम भट्ट है, वो कहते हैं कि ये इंद्रिय और अर्थ का जो संबंध है, वो छह प्रकार का होता है। और किस के प्रत्यक्ष में कौन सा सन्निकर्ष होगा, उसको अब हम पढ़ेंगे। तो यहाँ कहते हैं कि प्रत्यक्ष ज्ञान हेतु इंद्रियार्थ सन्निकर्षा षड्विधा, कि प्रत्यक्ष ज्ञान का जो कारण है, उसका जो हेतु है, अर्थात उसका जो कारण है, ऐसा इंद्रिय और पदार्थ का जो सन्निकर्ष है, संबंध है, वो छह प्रकार का है। तो वो छह प्रकार का संबंध क्या हुआ? तो उसको कह रहे हैं संयोगा, संयुक्त समवाया, संयुक्त संवेत समवाया समवाया, संवेता, समवाया, विशेषण विशेष्य भावश्च इति। तो ये जो संबंध है वो छह प्रकार का है। छह प्रकार का क्या हुआ कि संयोग सन्निकर्ष, संयुक्त समवाय सन्निकर्ष, संयुक्त संवेत समवाय सन्निकर्ष, समवाय सन्निकर्ष, संवेत समवाय सन्निकर्ष और विशेषण विशेष्य भाव सन्निकर्ष। तो यहाँ पे जो प्रत्यक्ष में हम एक तो जो है साक्षात चाक्षुष प्रत्यक्ष हम जिसको जानते हैं, लेकिन जो घ्राणज प्रत्यक्ष है, जो हमारी जिह्वा के द्वारा रासन प्रत्यक्ष कहलाता है, जो शब्द प्रत्यक्ष है, जो स्पर्श का हम अनुभव करते हैं वह त्वच प्रत्यक्ष है और मानस के भेद से वो छह प्रकार का होता है। तो प्रत्यक्ष ज्ञान में जो कारण है, इंद्रियाँ हैं, उसमें स्थित प्रत्यक्ष का जो सामानाधिकरण्य है घटक, वो के सन्निकर्ष क्या है, इसको यहाँ पर विभाजित करके इस प्रत्यक्ष पद से दिखाया गया है कि प्रत्यक्ष ज्ञान का जो हेतु है। तो जितने प्रकार के प्रत्यक्ष है, उस प्रत्यक्ष ज्ञान के कारणभूत इंद्रिय और अर्थ का संबंध छह प्रकार का होता है। तो यहाँ पे जो हमें लौकिक प्रत्यक्ष हो रहा है, ये उसका बताया गया है। यहाँ पर ईश्वर प्रत्यक्ष को इसमें नहीं लिया गया है। तो अब इसको ये छह प्रकार का जो सन्निकर्ष हुआ, यहाँ पे उसको बताया। तो अब कहते हैं चक्षुषा घट प्रत्यक्ष जनने संयोगा सन्निकर्षा। जो पहला संयोग प्रत्यक्ष है तो कहते हैं चक्षु और घट के, चक्षुषा अर्थात चक्षु के द्वारा घट के प्रत्यक्ष ज्ञान में जो सन्निकर्ष होता है उसे हम सं, संयोग सन्निकर्ष कहते हैं। तो यहाँ पे क्या हुआ, चक्षु के द्वारा घट के प्रत्यक्ष ज्ञान में संयोग सन्निकर्ष होता है। तो इसको किस प्रकार से हम लेंगे कि यहाँ पे घड़ा रखा हुआ है या इसको समझिए कोई भी पदार्थ रखा हुआ है और हम नेत्र के द्वारा उसको देख रहे हैं, अपनी जो हमारी नेत्रेंद्रिय है उसके द्वारा हम उसको देख रहे हैं। तो जो हमारे नेत्र है वो भी द्रव्य है। इनने द्रव्य के लक्षण में पढ़ा कि ये रूप सॉरी पृथ्वी, जल, तेज, तो तेज में हमने जब पढ़ा तो वहाँ पे हमने उसका जो इंद्रिय है वो नेत्र है। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जो दो द्रव्यों के बीच में सन्निकर्ष हो रहा है, तो एक तो हमारी इंद्री, दूसरा विषय। जो विषय क्या है, अब मान लो यहाँ पे घट कहा, जिसको अगर हम घट के स्थान पे पट कह दें या जो किसी हमारा कोई और सामान रखा हुआ है, तो वो सब क्या है, पृथ्वी के विषय है, इसलिए पार्थिव है, वो भी द्रव्य है। तो यहाँ पे जितना भी उसके अंदर विषय रूप है, हम जो विषय का ग्रहण कर रहे हैं तो इंद्री के द्वारा विषय का ग्रहण कर रहे हैं। हमने वहाँ पर द्रव्य के तीन भेद पढ़े थे, जो हमने पढ़ा तो एक तो जैसे पृथ्वी का ही पढ़ा, इसको समझ लीजिए, या तेज का पढ़ा तो वहाँ पे नित्य और अनित्य भेद पढ़े, नित्य परमाणु रूप, अनित्य कार्य रूप, फिर उस कार्य रूप के तीन भेद पढ़े, शरीर, इंद्री और विषय के भेद से। तो जो विषय का ग्रहण कर रही है वो इंद्री कर रही है, तो ये इंद्री के द्वारा जो विषय का ग्रहण हो रहा है तो ये दोनों द्रव्य हैं और इनके बीच में जो सन्निकर्ष हो रहा है वो संयोग सन्निकर्ष हो रहा है। तो इस तरह द्रव्य का जो चाक्षुष यानी कि चक्षु इंद्रिय से उत्पन्न होने वाला जो है प्रत्यक्ष है वो चाक्षुष प्रत्यक्ष कहलाएगा। जो त्वचा से उत्पन्न होने वाला है, जो त्वक इंद्रिय जिसे हम कहते हैं, त्वचा कहते हैं, उस पे उत्पन्न होने वाला प्रत्यक्ष और मानस प्रत्यक्ष, मन और मानस यानी कि मन रूपी इंद्रिय, मन को भी तो इंद्रिय माना गया है, पांच ज्ञान इंद्रिया, पांच कर्म इंद्रिया, और मन को उभय इंद्रिय मानते हैं। तो इससे उत्पन्न होने वाले प्रत्यक्ष में संयोग ही सन्निकर्ष होता है, अर्थात संयोग संबंधी होता है। यानी कि हमारी जो इंद्रियां हैं उस द्रव्य को ग्रहण कर रही हैं, वो जो संबंध हो रहा है वो संयोग यानी कि उस विषय से संयुक्त हो रहा है। तो यहाँ पर विषय के जो दो द्रव्यों के बीच में हो रहा है संबंध, वो समझिए कि संयोग सन्निकर्ष हो रहा है। नेत्र के द्वारा हम घट का ग्रहण कर रहे हैं, नेत्र के द्वारा हम किसी व्यक्ति का ग्रहण कर रहे हैं, वो भी तो है ना। इसको घट को अगर आपको नहीं समझना चाहे तो जब हम सब बैठे एक दूसरे को देख रहे हैं तो हमारे इंद्रियां जो है उस व्यक्ति तक जा रही हैं और हम एक दूसरे को देख रहे हैं, उसको देख पा रहे हैं, यानी उसका प्रत्यक्ष कर रहे हैं। तो सामने है अक्ष के यानी कि हमारे नेत्रों के सामने, तो उनके बीच में संबंध जो हो रहा है वो संयोग संबंध हो रहा है। अब इसके पश्चात कहते हैं घट रूप प्रत्यक्ष जन्य संयुक्त समवाया सन्निकर्षा। घट रूप के प्रत्यक्ष में जो घट रूप, एक तो हमारे जो घट का ग्रहण किया वो दो द्रव्यों के बीच हो गया। अब कहते हैं घट रूप प्रत्यक्ष जन्य, घट के रूप का प्रत्यक्ष में संयुक्त समवाय सन्निकर्ष होता है। अब इसको कैसे समझेंगे हम? एक घट तो क्या हुआ, द्रव्य हुआ, और हमारी इंद्रिय भी द्रव्य है, तो उन दोनों द्रव्यों के बीच तो संयोग सन्निकर्ष हो गया। अब घट में घट रूप जो है, यानी कि उसका जो वर्ण है, है, वो क्या है, वो समवाय संबंध से रहता है। हमने इसको पहले पढ़ा जब रूप का वर्णन पढ़ रहे थे कि द्रव्य और गुण, यानी कि गुणाशय और द्रव्य, जो हमने द्रव्य का लक्षण भी एक समझने के लिए पदकृत्यकार ने दिया था कि गुण का आश्रय द्रव्य है, तो गुण अपने आश्रय में समवाय संबंध से रह रहा है, गुण गुणी का संबंध है, तो द्रव्य गुणी है। तो यहाँ पे कहते हैं घट रूप के प्रत्यक्ष में जो सन्निकर्ष है वो संयुक्त समवाय सन्निकर्ष है। संयुक्त समवाय सन्निकर्ष कैसे हुआ? हमारे नेत्र का संयोग हो रहा है घट से, और घट में घट रूप समवाय संबंध से रह रहा है, तो नेत्र से संयुक्त घट में स्थित रूप के प्रत्यक्ष में संयुक्त समवाय सन्निकर्ष होगा। तो इसी को इन्होंने कहा है चक्षु संयुक्त घटे रूपस्य समवायात, चक्षु से संयुक्त घट में रूप समवाय संबंध से रहता है, इसलिए यहाँ पे संयुक्त समवाय सन्निकर्ष होगा। अब इसके पश्चात कहते हैं रूपत्व के सामान के प्रत्यक्ष में, अब कहते हैं ना कि जिस इंद्रिय के द्वारा जिस गुण का ग्रहण होता है उसी के द्वारा उसमें रहने वाली जाति का भी ग्रहण होता है। तो यहाँ कहते हैं रूपत्व सामान्य प्रत्यक्ष संयुक्त संवेत समवाया सन्निकर्षा। रूपत्व सामान्य के प्रत्यक्ष में संयुक्त संवेत समवाय सन्निकर्ष है। कैसे? चक्षु संयुक्ते घटे रूपम संवेतम तत्र रूपत्वस्य समवायात। जी चक्षु से संयुक्त घट में रूप समवाय संबंध से रह रहा है और उसमें भी रूपत्व समवाय संबंध से रह रहा है। कैसे समझेंगे अब हम इसको? येन इंद्रियेण, जिस इंद्रिय के द्वारा गुणम गृह्यते तेनेव इंद्रियेण तत्र स्थितस्य सामान्य अपि गृह्यते, कि उसमें स्थित सामान्य, सामान्य को हम पहले समझ चुके हैं, सामान्य को यहाँ पे जाति यानी कि जो सब में समान है वो सामान्य है। तो जाति जिसमें उत्पन्न होती है, जब हम इसीलिए सजाति क्यों कहते हैं कि एक ही जाति में उत्पन्न, तो जाति जिसमें उत्पत्ति हो रही है। तो यहाँ पर जो उसमें समानता है जिसके कारण वो सब एक, जिसे हम कहते हैं समूह में या एक नाम से पुकारे जाते हैं या एक रूप में पहचाने जाते हैं। अगर मनुष्य में मनुष्यत्व जाति है तो उस मनुष्यत्व जाति के कारण ही हम सब मनुष्य हैं। यहाँ जाति का संबंध क्या है कि मनुष्य में स्थित जो मनुष्यत्व जाति है उस कारण हम सब मनुष्य कहलाते हैं। पशु में स्थित पशुत्व जाति है।
तो यहाँ पे कहते हैं कि जब हम घट रूपत्व का, यानी कि एक तो हुआ घट, घट में समवाय संबंध से रह रहा है रूप और रूप में समवाय संबंध से रह रही है रूपत्व जाति, तो रूपत्व सामान्य के प्रत्यक्ष में संयुक्त संवेद समवाय सन्निकर्ष होगा। कैसे कि हमारे नेत्र से संयुक्त है घट, घट में समवाय संबंध से रह रही है रह गुण यानी कि रूप, और रूप में समवाय संबंध से रह रही है रूपत्व जाति। तो संयुक्त संवेद समवाय, नेत्र से संयुक्त, घट से में संयुक्त संवेद, रूप में रूपत्व जाति, है ना। तो ये हो गया संयुक्त संवेद समवाय सन्निकर्ष। तो इस प्रकार से हम यहाँ पर जब उसमें रहने वाली जाति का ग्रहण करते हैं, गुण में रहने वाली, तो वहाँ पे संयुक्त संवेद समवाय सन्निकर्ष हो जाता है। अब इसके पश्चात कहते हैं यहाँ पर कि शब्दत्व के लक्षण में कि श्रोत्रेण शब्द साक्षात्कार समवाया सन्निकर्षा। तो हमारी जो श्रोत्रेंद्रिय है, कर्णेंद्रिय है, उसके द्वारा शब्द के साक्षात्कार में समवाय सन्निकर्ष होता है। कैसे होता है? अब कहोगे इसमें अलग क्या होगा, तो कहते हैं कर्ण विवरवर्ती आकाशस्य श्रोत्रत्वात्। कर्ण विवर में रहने वाला, कर्ण विवरवर्ती, कर्ण विवर में रहने वाला जो आकाश है वो उसके हम श्रोत्रेंद्रिय कहते हैं या श्रोत्र कहते हैं। और शब्द से आकाश गुणत्वात्, और शब्द क्या है? आकाश का गुण है। गुण गुणिनोश्च समवाया, जो भी आपको पहले कहा कि गुण और गुणी में समवाय संबंध होता है। अब आप कह सकते हो कि जब हम घट रूप के उसमें प्रत्यक्ष में हम संयुक्त समवाय सन्निकर्ष ले रहे हैं, तो यहाँ भी तो द्रव्य का श्रोत श्रोत्र के द्वारा शब्द का ग्रहण हो रहा है, तो यहाँ पर हम समवाय सन्निकर्ष की क्या आवश्यकता आ गई? लेकिन दोनों में अंतर क्या है कि यहाँ पर हम ग्रहण किसका कर रहे हैं? शब्द का कर रहे हैं, और शब्द है गुण, रहता कहाँ है? आकाश अर्थात द्रव्य में। गुण और गुणी में समवाय संबंध होता है, इतनी बात हमने अभी इसके पहले भी स्पष्ट करी। अब जब हमें शब्द का साक्षात करना है तो शब्द कहाँ उत्पन्न हो रहा है? कर्ण विवर्ती, हम किस कहाँ कह रहे हैं? आकाश का गुण है। और श्रोत्र प्रदेश में जब हम कोई शब्द सुनते हैं, कब? जब ध्वनि तरंगें हमारे कानों तक जाती हैं, तो आकाश यहाँ पर कोई, जैसे घट हम देख रहे हैं, वो एक अलग आकृति है जो एक बना है, कार्य रूप हुआ ना। तो वो एक कार्य रूप कैसे हुआ कि हमने मिट्टी से घड़ा बनाया और उस घड़े को हमने, उस घड़े का रूप जो है तो वो एक अलग आकृति बनी। लेकिन आकाश क्या है? शून्य है। अब शून्य को तो हम सिर्फ जो है कर्ण विवरवर्ती, जो कान में रहने वाला कर्ण विवर में कान का जो छेद है उसको हमने आकाश दिया कहा, तो वो आकाश ही है। इसीलिए हम कह देते हैं घटाकाश, मठाकाश, कक्ष का आकाश। लेकिन यदि उसके बीच से दीवार हट जाए या घड़ा फूट जाए तो दोनों आकाश में कोई भेद नहीं है।
वो शून्य ही कहलाएगा। वो केवल वहाँ पर एक उपाधि के कारण अर्थात एक जो आवरण बीच में रहता है उसके कारण हम उसको उसका आकाश कहने लगते हैं, लेकिन वास्तव में वो आकाश क्या है? एक ही है, जैसा हम पढ़ चुके हैं। और यहाँ इसीलिए कह रहे हैं कि कवर कर्ण विवरवर्ती आकाश के कर्ण में विवर में स्थित आकाश के को ही श्रोत्र होने के कारण, अर्थात कर्ण विवर में रहने वाला जो आकाश है वो श्रोत्र है, यानी कि जो हमारे जिसे हम कर्णेंद्रिय कहते हैं, और शब्द आकाश का गुण है। तो श्रोत्रेंद्रिय में जो शब्द उत्पन्न हो रहा है उसमें जो संबंध है वो समवाय संबंध है, इसलिए उसके प्रत्यक्ष में भी हम यहाँ समवाय सन्निकर्ष कहेंगे। तो श्रोत्र के द्वारा अर्थात कर्ण जो हमारी कर्णेंद्रिय है उसके द्वारा शब्द का साक्षात्कार होने पर उसके लिए ये यहाँ पे कहते हैं कि जननी ये पद दे देना चाहिए, अर्थात श्रोत्र से शब्द का प्रत्यक्ष उत्पन्न होने से समवाय सन्निकर्ष है, जो आपको कहा गुण गुणी में है, तो जो हमारा कर्णविवर्ती आकाश है उसमें शब्द समवाय संबंध से रह रहा है, तो उसके प्रत्यक्ष में भी समवाय सन्निकर्ष होगा। ये एक सीधी सी बात आपको अपने दिमाग में बैठानी चाहिए। अब कहते हैं यहाँ पर कि शब्दत्व के साक्षात्कार में कौन सा सन्निकर्ष होगा, तो मिनट, कि शब्दत्व के साक्षात्कार में संवेद समवाय सन्निकर्ष होगा। कि शब्दत्व साक्षात्कार है संवेद समवाया सन्निकर्षा, शब्दत्व के साक्षात्कार में संवेद समवाय सन्निकर्ष है। श्रोत्र संवेते शब्दे शब्दत्व से समवायात, कि श्रोत्र से संवेद अर्थात जो हमारी श्रोतेंद्रिय है तो उसमें क्या है, समवाय, समवाय संबंध से शब्द रह रहा है और शब्द में शब्दत्व जाति समवाय संबंध से रहती है। तो जैसे हमने संयुक्त समवाय और संयुक्त संवेद समवाय को समझा, उसी प्रकार से यहाँ कि श्रोत्र में समवाय संबंध से शब्द रह रहा है और उस शब्द में रहने वाली जो शब्दत्व जाति है उसके प्रत्यक्ष में संवेद समवाय सन्निकर्ष होगा, क्योंकि यहाँ पे संयोग नहीं हो रहा है। वो कर्ण विवर्ती, अब वो तो आकाश का गुण ही है शब्द, तो उसको तो उन दोनों में तो अलग अलग है ही नहीं, उसका संयोग थोड़ी हो रहा है हमारी इंद्रिय के साथ, तो वो तो उसके समवाय संबंध से रह रहा है और समवाय संबंध से रहने के कारण उसके प्रत्यक्ष में समवाय सन्निकर्ष हो रहा है और उसमें रहने वाली जाति में संवेद समवाय सन्निकर्ष हो रहा है।
अब यहाँ पे कहते हैं कि अभाव के प्रत्यक्ष में फिर कौन सा होगा? तो कहते हैं अभाव प्रत्यक्ष विशेषण विशेष भावा सन्निकर्षा। अभाव के प्रत्यक्ष में विशेषण विशेष भाव सन्निकर्ष अर्थात संबंध होता है। घटाभावत भूतलम, घट के अभाव वाला भूतल है। यहाँ पर चक्षु से संयुक्त भूतल पर घट के अभाव का विशेषण होने के कारण, घटाभाव विशेषण होने के कारण। विशेष हम किसे कहते हैं? जो विशेषण के योग्य है, और विशेषण जो विशेष्य की विशेषता बता रहा है, उसका गुण बता रहा है। तो यहाँ पे कहते हैं, यहाँ अगर मान लो किसी ने कहा कि वहाँ घड़ा रखा और कोई व्यक्ति आके कहता है कि नहीं यहाँ घड़ा नहीं है, आप इसको किसी अन्य जो पदार्थ है उससे भी ले सकते हैं। किसी ने कहा यहाँ किताब रखी है, यहाँ किताब नहीं है, तो जाके क्या कहेगा, नहीं वहाँ किताब नहीं है ना, वो वहाँ पे ग्रहण किसका उसने किया, वो कह रहा मैंने वहाँ रखा है, अभी मैं रख के आया हूँ या वहाँ पे रखा हुआ है, और व्यक्ति कोई जाके कहता है कि नहीं वहाँ तो नहीं है क्योंकि उसको दिखाई नहीं पड़ रहा, तो वो ग्रहण किसका कर रहा है, उसके अभाव का कर रहा है। यहाँ बात कही गई घटा भाव की कि घट के अभाव वाला भूतल है, तो वो ग्रहण तो सिर्फ भूतल का कर रहा है, जहाँ पे रखा उसको कहा गया है। इसी तरह से हम क्या मेज पे किताब रखी है और किसी ने भी इस बीच में हटा दी, तो व्यक्ति क्या कहेगा, नहीं मेज पर नहीं है, तो उसको ग्रहण किसका हो रहा है, प्रत्यक्ष वो किसका कर रहा है, उसके अभाव का, क्योंकि वहाँ पे उसके दिमाग में ये बात है कि यहाँ पे किताब रखी हुई है, तो वो ये नहीं कहेगा, वो कोई मेज देखने नहीं गया है, वो वहाँ पे किताब को देखने गया कि नहीं किताब वहाँ पर नहीं है, तो इसको हम क्या कहेंगे, किताब के अभाव वाली मेज है। इसको इसी तरह समझेंगे। तो यहाँ पर भी वो कह रहे हैं कि अभाव के प्रत्यक्ष में विशेषण विशेष भाव सन्निकर्ष होता है कि घट के अभाव वाला भूतल है, यहाँ पे जो हमारी नेत्रेंद्रिय है उसका संयोग किससे हो रहा है, भूतल से हो रहा है, पृथ्वी से हो रहा है, जमीन से हो रहा है, और उससे क्या हम वहाँ पे क्या देखना चाहते थे, घट देखना चाहते थे, लेकिन वहाँ पे है क्या, घट का अभाव है। तो घट के अभाव के विशेषण होने के कारण तो वो विशेषण रूप हो गया यहाँ पर, इसलिए यहाँ पे कहा गया कि इसमें अभाव के प्रत्यक्ष में विशेषण विशेष भाव सन्निकर्ष होता है। इसी को वहाँ पर अनुपलब्धि प्रमाण कहते हैं मीमांसा में, जैसे आपने पढ़ा है वहाँ पे छह प्रमाण माने हैं, तो वहाँ पर एक सन्निकर्ष में ही कि हमको चीज उपलब्धि नहीं हो रही है तो वो उसको अनुपलब्धि कहेंगे, यहाँ पर उसी को अभाव का प्रत्यक्ष कह दिया है। तो अभाव के प्रत्यक्ष क्यों है, क्योंकि हम वहाँ पे कुछ देखना चाहते हैं, कुछ बात कही गई है, अन्यथा हमें अभाव का प्रत्यक्ष तो करने की क्या आवश्यकता है। किसी ने कहा वहाँ पे है, हमने कहा नहीं है, तो हमने ग्रहण किसका किया, उसके अभाव का, तो इसलिए वहाँ पे अभाव का प्रत्यक्ष हो रहा है। अब कहते हैं कि प्रत्यक्ष प्रमाण का हमने जो छह प्रकार के सन्निकर्ष पढ़े, उसमें क्या पढ़ा, संयोग सन्निकर्ष, संयुक्त समवाय सन्निकर्ष, संयुक्त संवेद समवाय सन्निकर्ष, समवाय सन्निकर्ष, संवेद समवाय सन्निकर्ष और विशेषण विशेष्य भाव सन्निकर्ष। तो संयोग सन्निकर्ष किसमें हुआ, जैसे पृथ्वी पर घड़ा रखा हुआ है तो वहाँ पे तो सीधे सीधे संयोग सन्निकर्ष हो गया, क्योंकि हमारी जो नेत्रेंद्रिय है उसका सीधे सीधे घट के साथ संयोग हो रहा है।
दूसरा हुआ संयुक्त समवाय सन्निकर्ष कि घट रूप के प्रत्यक्ष में संयुक्त समवाय सन्निकर्ष होगा। कैसे? कि हमारी नेत्रेंद्रिय जो है उसका संयोग हो रहा है घट से, उसमें समवाय संबंध से रह रहा है घट रूप। तो घट रूप का जो प्रत्यक्ष हो रहा है वो संयुक्त समवाय सन्निकर्ष के द्वारा हो रहा है, अर्थात हमारी नेत्रेंद्रिय से जिसका संयोग है उसमें जो समवाय संबंध से रह रहा है उसके प्रत्यक्ष में भी संयुक्त समवाय सन्निकर्ष होगा। फिर कहते हैं रूपत्व जाति के सन्निकर्ष में कि जैसे घट रूप है तो घट रूप में रहने वाली उस रूपत्व जाति के सन्निकर्ष जो संबंध है या उसका जो प्रत्यक्ष हो रहा है उसमें संयुक्त संवेद समवाय सन्निकर्ष होगा, क्योंकि हमारी जो नेत्रेंद्रिय है उससे संयुक्त है घट, घट में समवाय संबंध से रह रहा है रूप और रूप में समवाय संबंध से रह रही है जाति, रूपत्व जाति। तो उसके जो प्रत्यक्ष हम कर रहे हैं वहाँ पे जो सन्निकर्ष कहलाएगा वो कहलाएगा संयुक्त संवेद समवाय सन्निकर्ष। अब कहते हैं शब्द के प्रत्यक्ष में समवाय सन्निकर्ष होता है, ये उससे भिन्न क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पे जो कर्ण विवरवर्ती आकाश है, जो हमारे कान के अंदर का जो छेद है उसको हम आकाश कह रहे हैं और उसी को हम कान के नाम से जानते हैं कि हमारे कान में, क्योंकि वहाँ पे ध्वनि तरंगें उत्पन्न हो रही है, तो यहाँ पे उसका संयोग नहीं हो रहा बल्कि उसमें समवाय संबंध से ही रहता है शब्द आकाश में। तो जैसे आकाश में जो है वो ध्वनि तरंगे तैरती रहती हैं, उसी प्रकार से वो ध्वनि तरंगे एकत्रित होकर के जब हमारे कान में ध्वनि उत्पन्न करती हैं, हमारे कान के पर्दे से टकराती हैं, तो उस शब्द की हमें प्रतीति हो जाती है और उसका जो हम प्रत्यक्ष कर रहे हैं, जो सुन रहे हैं हम उस शब्द को, तो वो समवाय सन्निकर्ष होता है। और उसमें रहने वाली जो शब्दत्व जाति है उसके प्रत्यक्ष में संवेद समवाय सन्निकर्ष होगा, क्योंकि शब्द में शब्दत्व जाति समवाय संबंध से रहती है। और अभाव के प्रत्यक्ष में विशेषण विशेष्य भाव सन्निकर्ष होगा, क्योंकि वहाँ पे हम अभाव का ग्रहण कर रहे हैं वो विशेष है और जिसका अभाव है वो विशेषण हो गया। तो ये छह प्रकार के संबंध बताए गए हैं। अब हमने जो पढ़ा था इंद्रियार्थ सन्निकर्ष जन्यम ज्ञानम प्रत्यक्षम, इंद्रिय और अर्थ के संबंध से उत्पन्न होने वाला ज्ञान प्रत्यक्ष कहलाता है। और प्रत्यक्ष जो प्रमा, प्रमा है वो क्या है, उसको हमने क्या पढ़ा था? प्रत्यक्ष ज्ञान करणम प्रत्यक्षम। प्रत्यक्ष ज्ञान का जो करण है उसे हमने प्रत्यक्ष प्रमा कहा था, प्रमाण कहा था। तो अब यहाँ पे अब होता है कि प्रत्यक्ष प्रमाण का फिर लक्षण क्या हुआ, क्योंकि हमने क्या कहा, प्रमाकरणम प्रमाणम, प्रमा का जो करण है वो प्रमाण है। तो यहाँ पर प्रत्यक्ष प्रमा का करण क्या हुआ, इन्होंने कहा इंद्रिय और अर्थ के सन्निकर्ष से उत्पन्न होने वाला ज्ञान। तो यहाँ पर यह कहते हैं कि इस प्रकार के छह प्रकार का जो हमने सन्निकर्ष पढ़ा, एवं सन्निकर्ष षटकजन्यम ज्ञानम प्रत्यक्षम, कि ये छह प्रकार के सन्निकर्ष से उत्पन्न होने वाला ज्ञान प्रत्यक्ष है। तत्कर्णम इंद्रियम, और उसका हम किससे ग्रहण कर रहे हैं? इंद्रियों के द्वारा ग्रहण कर रहे हैं। तो तस्माद इंद्रियम प्रत्यक्ष प्रमाणम इति सिद्धम, इसलिए इंद्रियाँ ही प्रत्यक्ष प्रमाण है, ये सिद्ध होता है। तो जो इंद्रिय और अर्थ का सन्निकर्ष पढ़ा, उस पर जो करण हुआ, करण किसे हमने कहा? साधक तमम कारणम करणम। साधक तम कारण जो है वो करण होता है। तो इसमें साधकतम क्या हुआ? जिसके द्वारा हम, जिसके अभाव में हम उस प्रत्यक्ष को, ज्ञान को ग्रहण ही नहीं कर सकते। तो यदि हमारी इंद्रियाँ नहीं हैं, वो उस ज्ञान को ग्रहण नहीं करें तो हमें उसका प्रत्यक्ष नहीं हो सकता। तो यहाँ पे इंद्रियाँ क्योंकि साधकतम कारण हैं, इसलिए वो करण है और इसीलिए इंद्रियाँ ही प्रत्यक्ष प्रमाण है। इसको अगर हम अपने जो सामान्य अनुभव है उससे यदि हम देखें तो हम देख रहे हैं, तो अगर हमारे सामने राम खड़ा और कहता है नहीं कोई ये कहे कि ये तो श्याम है, तो हम इस बात को नहीं मानेंगे। इसलिए कहा जाता है प्रत्यक्ष को प्रमाण की क्या आवश्यकता है, जो चीज़ हमारे सामने है तो उसको किसी अन्य प्रमाण की क्या आवश्यकता। तो वहाँ पे साक्षात हमारा जो नेत्र है वो उसका ग्रहण कर रहा है, या कोई हम कह रहे हैं कि कोई हमारे सामने मान लो घड़ा कह लो, घड़ा नहीं कहना चाहता, किताब कह लो, अगर किताब रखी, पुस्तक रखी और कहता नहीं ये तो नोटबुक है, तो हम इस बात को नहीं मानेंगे, क्योंकि हम साक्षात उसका संयोग हो रहा है ना, हमारा सन्निकर्ष हो रहा है उसके साथ में, पुस्तक के साथ में। इसी प्रकार से जब हम रासन प्रत्यक्ष करते हैं, जिह्वा पे कोई कहता है बड़ा मीठा है खा लो, और हमने खाया तो उसका स्वाद कड़वा है, तो हम उस बात को कैसे स्वीकार करेंगे जबकि हमारी जिह्वा उसको कड़वा ही ग्रहण कर रही है ना। तो सामान्य अवस्था की बात है। तो यहाँ पर है कि जिस चीज़ का हम अनुभव कर रहे हैं, स्वयं अनुभूति हो रही है, उस ज्ञान को हम साक्षात ग्रहण कर रहे हैं, उसके बारे में कोई दूसरा अगर बताता है कि ये है तो हम उसको स्वीकार नहीं करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारी पंच ज्ञानेंद्रियाँ हैं, उन पंच ज्ञानेंद्रियों के द्वारा हम जो साक्षात विषय का ग्रहण करते हैं उसमें कारणभूत क्या है? इंद्रियाँ हैं, इसलिए इंद्रियाँ ही प्रत्यक्ष प्रमाण है। हम कान में हमारे जो शब्द उत्पन्न हो रहा है हम उसको सुन रहे हैं और दूसरा कहता है नहीं ये इसने ये बात नहीं कही, इसने तो ये कहा, तो हम इसको स्वीकार नहीं करेंगे। यदि हमारे कोई कहता है कि बड़ा ठंडा है और चीज़ खौलती हुई है तो हम उसको कैसे स्वीकार करेंगे, क्योंकि हमारी त्वचा जो है हाथ को पीछे हटा लेगी। तो यहाँ पर इंद्रियाँ क्योंकि उसके अंदर कारणभूत हैं, उस ज्ञान में सहायक हैं, उसका साथ ज्ञान कराने वाली हैं, इसलिए इंद्रियाँ ही प्रत्यक्ष प्रमाण है। तो यहाँ पे आपका प्रत्यक्ष पूरा होता है। इसके पश्चात हम अनुमान प्रमाण पढ़ेंगे। तो ये प्रमाण मीमांसा इसकी बहुत इम्पोर्टेंट है, इसको बहुत अच्छे से पढ़िए मन लगा के, इससे क्वेश्चंस भी बनते हैं, इस पर टिप्पणी भी लिखने को आती है इनमें से, और शॉर्ट क्वेश्चंस भी आते हैं, व्याख्या भी आती है। तो हर दृष्टि से ये जो प्रमाण है उनको ध्यान से पढ़ना होगा, समझना होगा।